कि नमस्कार दोस्तों मैं आशुतो श्मासन आप सब का अपने यूट्यूब चैनल में जिन्दिगी पर हार दिक सागर करता हूं आपका जिन बहुत इस वकर सम्रद कल्याड का रही हो इस मंगल कामना के साथ हम आज कैसे दना स्टार्ट कर रहे हैं आज का हमारा जो टॉपिक ह नमस्कार है वह यह है कि हम योग का अभ्яास नेमेत पर्लूप से कैसे करееं कुछ मित्रों की बरसम आया है कि नेमत इद्रूप करने में और अगर आप पुराने हमारे निमित तर्शक हैं तो निश्य रूप से हमारे वीडियो को ज्यादे से ज्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसका लाव उठा सकें सब्सक्राइब आपको छोटी से कहानी सुनाना चाहते हूं आप सबने थॉमस अलव आडिसन का नाम जरूर सुना होगा तो उनकी पत्नी ने इक पार उन से कहा कि आप ऐसा क्यों नहीं करते कि कभीकभी चुट्टी ले लिया तो उन्हें तो ने का इठीक है एक subset इस कहानी का जो सारांश है, वो क्या है, कि चीज चीज में आपका मन लगता है, वो आप हमेशा अच्छे से कर पाते हैं, जैसे आप किसी छोटे बच्चे को देखिए कि, एक छोटे बच्चे को कभी यह कहना पड़ता है कि अरे, आज ये वीडियो गें खेलना भूल गया, आ तो जैसा कि प्रस्ण है सुरुवात में पूछा गया कि नेमिद योग का ब्यास कैसे करें, तो सवाल ही हैं, नेमिद अभ्यास करते क्यों नहीं हैं, क्यों नहीं कर पाते हैं, देखिए, यहां पर मैं और चोटी सी चीज बताना चाहता हूं कि बहुत साम पहले किसी, बहु यह सीखने को त्यार हो जाता है, तो पहली चीज कि जब उसी किसी लाव की आशा हो, उसे लगे कि मुझे इससे लाव मिलेगा, और दूसरी कि क्यों बहुत बड़ी हानी का डर हो, जब इन दोनों इस्तित्यों में आद्मी परवरतन करने के लिए, सीखने के लिए, बदलने के लिए तैयार हो जाता है, तो सवाल ही कि हम योग का अभ्यास क्यों नहीं करें पाता है, क्योंकि हमारी जो उससे उम्मीद होती है, जो छोटी सी हमारी इच्छा होती है, वो चल्दी पूरी हो जाती है, हमें लगता है, जैसे कि अगर हमें लगा किसी को नीद नहीं आ रह तो गोल तो पूरा हो गया फिर किसी वक्ति को कोई बीमारी है कुछ चोटी भी नहीं समझता है तो उसे लगा कि अरे उतीन मैंने अभ्यास क्या है मैंने किया अभ्यास किया साल भर किया लाग मिल गया तो वह रिलाक्स अब मन उसको भटकाने लग जाता है इसलिए योग के जो अभ्यासी है वो इस बात पर ध्यान देते हैं कि योग में अगर कोई लक्ष है तो वो है योग अभ्यास जो आपको बताए गया है जो आपको डिजाइन किया गया है सुबह साम आपको क्या क्या अभ्यास करना उसका नेमत अभ्यास करना ही यही गोल होना चाहिए उससे चो लाव मिलने आले हैं वो तो आप उसके आरे में सोचो या ना सोचो वो तो लाव आपको मिली जाएंगे कि फ्रेंड्स यही वो पॉइंट है जहां पर गीता में कर्मणने वाद इकारस्ते मां फलेश्चु कदा चलो उसका यह अर्थ नहीं कि आपको फल मिलेगा ही नहीं तो मिलेगा आप ज़रा समझने कोश्च करें कि माल लिजए आपके पास एक हजार यूनिट इनर्जी है उसमें से आप क्या करते हैं कि पहले थोड़ा सा काम करते हैं फिर थोड़ा सोचने में लगा रेते हैं फिर थोड़ा काम करते हैं फिर थोड़ा सोचने में इनर्जी लगा रेते हैं फिर थोड़ा काम करते हैं फिर थोड़ा सोचने में इनर तो ऐसा नहीं है कि आप योग का अभ्यास करो तापको फल ही नहीं मिलेगा फल अपने आप मिलेगा लेकिन ये सीखना बहुत जरूरी है क्योंकि योग कि एक लंबी प्रिक्रिया है कि वह वास्तों में जीवन जीने की एक शैली है अभ्यास ऐसा होना चाहिए इतना ही सरल सहज जैसे कि हम प्रितिन सांस लेते हैं भोजन करते हैं पानी पीते हैं तो उतना ही गहरा उतना ही हो हमेरे जीवन से जुड़ा हुआ होना चाहिए कि हम करते ही हैं अभ्यास हमें उसके लिए अलग से सोचना ही नहीं बढ़ना चाहिए कि जैसे वो कोई अलग से काम नहीं है वो हमारा जीवन और शाहिली है वो तो हम करना ही करना है लेकिन फिर भी नए अभ्यास को कुछ दिक्कते आती हैं मैं समझ सकता हूं उसके लिए कुछ सही होगी चीज़े हैं जो करने चाहिए जैसे कि सबसे पहली मत कुछ चीज कि आप अपने आपको दिल दिमाग में बठा लेजिए कि मुझे अभ्यास नेमित रूप से करना है और उसके लिए तयारी करिए और ददी रात में समय से सुझेए और समय वागी सरे काम में टा तुके होंगे अपना लैटॉप मोवाइल टीवी सब बंढ़ करेंगे और उसके लिए आप समय से मौजन करेंगे इसमें कुछ दिन लग सकते हैं कुछ लग सक्ते हैं किसी भी जखा बना के रखिए कि शाम को हमेसा हलका भोजन करिए योगा भ्यास में बहुतरीन भोजन नहीं है कि इस पेड़ी कि जिसमें कि आप उसमें और सब्सक्राइब सकते हैं सलात ले सकते हैं तो यह ऐसा संतुलित भोजन है जो आपके लिए पौस्टिक भी है हलका है सुपाच्य है तो सबसे मत्पूर है नेमित नेमित तार रूटीन को फिक्स रखिए सुबह उठते ही अपना एक्दम सबसे पहले मुवाल को मत देखिए मैं इसके लिए अलग से वीडियो बनाओंगे सुबह उठते ही क्या क्या करना चाहिए तब तक बाकी जो है लेकिन जो लोग अभ्यास कर रहे हैं तो सबसे पहले जितनी जल्दी उसे गया अपने योगा जिस पे आप करते हैं योगा मैट पे या इसे हम लोग कंबल करते हैं क्योंकि बहुत कंबल कुछ अलक है इनरजी को जबीन पर नहीं जाने लिए इसलिए उस इंगेज रखिए ताकि आप एक सही माहौल का निर्माण कर सके और नेमित रूप से भ्यास कर सके यह बहुत ही आवश्चक है कि दूसरी जो सबसे महत्पूर्ण चीज है कि कई वारे जब नया भ्यासी होता है उसका सरीज में दर्द होने लग जाता है दिक्कते होती तो उ करता है और आपके इंदर परिवर्तन करता है और यह योगिक अभ्यास के बिल्कुल ही अनुकूल है तो इससे आपको एक सपोर्ट मिलेगा सपोर्ट कि जब जिस चीज को मन तयार हो जाता है जिस काम को करने के लिए सरीर उसको फॉलो करने लग जाता है और उसके लावा जो सबसे मत्पूर्ण बात है पहली चीज मैंने आपक सही रखिए कि दूसरी चीज है जब तीसरी इंपॉर्टन चीज है कि सही संगत कि आप ऐसे लोगों के साथ बिताइए जो पुराने अच्छे अभ्यासी हैं नेमत अभ्यास कर रहे हैं कि आप उनके जीवन से उनके आजपस रहे कर उनसे प्रेजना प्रात कर सकते हैं लेकि निष्ट चूप से बहुत से लोग के प्रस्तों होता है कि ऐसे सब्सक्राइब लिए कहां और हम तो ऐसे किसी को चांदते नहीं और इसी बहुत सी बाते हो जाती हैं मैं समझ सकता क्योंकि कि समय बतल रहा है और हर वक्त हर आत्मी आश्रम में तो रहता नहीं है तो इसका दूसरा उपाय आप हमारे चैनल पर हमसे संपक में रह सकते हैं आप हमारे वीडियो देखते रहें आपको से प्रेड़ना मिलेगी और इससे भी अधा महत पूर्ण है धर्म ग्रंतों क अध्यान ग्रंतों का अध्यान महापुरुषों के ग्रंतों का उनके जीवनियां उनका अध्यान जैसे कि आप स्रीमत भागवद गीता का अध्यान रेगलर नेमित रूप से कर सकते हैं हम लोग इसको नेमित अभ्यास करते हैं आप जैसे मेरे पास एक पुस्तक है योगी क के बहुत सारे बहाँ परोस हैं जो अध्यात्म से जोड़े हैं आप उनके बारे में पढ़ते तो उसके आपको अंतर प्रेणा प्राक्त होती है और बस कुछ दिन की बात है शुरू में उस दिन अगर आपने उसको मैनेज कर लिया बस उसके बाद तो फिर वह आसान होता जाएगा प्रेणा को कहते हैं कि संसकार संसकार को खीशता है कुछ दिन अभ्यास कर लेंगे तो मन की आदत है मन मन में मन का एक नीयम है जरत का नीयम आपने जरूर से नहोंगा जब आप किसी काम को शुरूर करते हैं तो उसमें तो रहते स्टेंस करता है मन उसका प्रतिरोध लेकिन जब आप कुछ दिन तक नेमित करते हैं तो वही जड़त करने हैं आपके पक्ष में काम करने लग जाता है और इसलिए फ्रेंड्स मैंने सबसे सुरुवात में जो पहला वीडियो डाला था रिलैक्सेसन का वीडियो वो जानवस कर डाला क्योंकि होता कि मन दिमाग हमको ब्रहमित कर देता है जब हमको सुरू करते हैं तो बहुत बड़ा बोल बता देगा और फिर जब नहीं होगा तो एक दम से लगए अरे अब हमसे हो गा ही नहीं जबकि सरल से करिए पहले पहली चीज कि हमको नेमिता पर देना जब नेमित होने लेगा तो फिर देदरे अभ्यास और आगे बढ़ने लगेगा तो फ्रेंड्स जैसा कि मैं आपको बता है मैं इसको फिर से दोरा देता हूं कि सबसे पहले आप अपना रूटेंस सही है जो मैंने बताई है उसको जानने के लिए आपको मेरा वीडियो देखना होगा हाउ टो भी रिच और प्रॉस्परस बाई राइट अटिटिटूट अफ लिविंग इस वीडियो को देखिए मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर दे दूंगा और आप सबका जीवन बहुती सुख़द हो और आप अपने अभ्याजन जरूर समपूर्णता परात करें इसे शुख कामना के साथ आज इतना है